का आपका स्वाध तेर्व हेलो पुऊक है लो मालवाए रेशिपी आपका सुख भागो थे के आज हम बनाने जहा हो है धार रहें जोकि हल्वाय लखेंगे अपको बता ने जहा रही हूं और वैसे तो घर में हमारे छोले रेशिपीज बनती हैं, लेकिन क्या होता है, उतनी अच्छी नहीं बन पाती है, तो मैं क्या हल्वाई ये से कि आपको बताऊंगी, और हल्वाई की कुछ अपनी ट्रिक्स होती है, तो वह हमें पता नहीं होता है, तो कई सारे लोग बनाते हैं लेकिन उतना मज़ा नहीं आता है तो वही चीज में आपको बताने जा रहे हूं कि हलवाई की क्या क्या ट्रिक्स होती है तो आईए मैं सामगरी बता देती हूं कि अधर अभी तक आपने हमारा मालवा रेशिपी चैनल सब्सक्राइब महीं दिया है तो इस वीडियो के निशे दिये राइट बटन पर फ्लिस करके सब्सक्राइब कर ले और पार्स में दीगे बेल आइकन को भी कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर रेशिपी की इंफरम मैंने इसे 200 ग्राम लिये हैं तो आप मेजरमेंट करें तो दो कटोरी भी ले सकते हैं आप जितना भी कॉंटिटी नो भनाना चाहें और मैंने इसे छोटे से चोटे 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 आलू जो है चार आलू शीलके रखें अगर आपको घर में कोई ज्यादा पसंद करते हैं त अगर आप कुछ देर तक भी रखेंगे तो अच्छी सी स्मेल नहीं आएगी आपको त मैंने जोली एच्छी से इसको पानी को अप पको रखे हैं आप अब रखे हैं तो मैं आप में आप को उबालने की सामगरी बता देती हैं क्या-त डालूंगी खड़े मसाले में मैं यह देज पत्ते हैं मैं ज्यादा कॉंटिटी में डालूंगी ताकि उसमें जो पानी होता है उसमें ये फ्लेवर आजाए और एक चमश इसमें नमक एड़ करूंगी और मैंने इमली लिया है बहुत सारे लोग चाय पत्ती डालते है वो सिफ कलर आता है और कुछ जानते हो कि चाय अलग चीज़े और खाना अलग चीज़े तो मैं इसमें इंदी का एड़ कर रहे हूं तक इसमें खटापन भी आएगा और इसमें कलर भी आएगा फ्रेंड्स तो आईए मैं आपको अबारने का प्रोसेप बता दीती हूं हम गेश कॉन कर देते हैं सबसे पहले मैंने गेश क अब मैं इसमें एक लोटा पानी एड़ कर रहे ही अगर आपको जितने भी मसाले खाना है जो भी करना है भीगोने के समय प्लीज आप ना डाले और जो भी मसाले आपको डालना है वो आप उपालते ही समय पूरे मसाले को डाले मैंने इसको डाल दिया है अब अच्छे से घ्लाब ही पहले जो कि हमारे मसाले हैं वो अंदर चलेगा अब ने इंगली डाली है तो इसका क्या खटापन भी आएगा और इसका कलर भी आएगा इसे अंदर की तरब हम कर देते हैं फिर हम इसका जखकन बन कर नहीं है पानी एक बन ज्यादा मैंने नहीं डाला है चोले जो है मैं धीमी आच में रख रहे हूं इसे छे से साथ सीटी लगाऊंगी धीमी आच में लगाऊंगी ताकि अच्छे से गूर देफ्रेंस मैं इसके आच को धीमी कर देती हूं और आईए आपको फ्राई की सामगरी बता देती हूं उसके लिए सामाल बता देती हूं मैं फ्राइ की सामागरी बता देती हूं मैंने एक कटोरी पूरा कटोरी भर के छोले में तेल जाता लगता है तो मैंने एक कटोरी तेल लिया है एक कटोरी पीसीवी प्याज है एक आधी कटोरी मतलब जो टमाटर है मैंने आधी कटोरी लिये वे फ्रेंड्स आप चाहे तो सब्सक्राइन सब्सक्राइब चमश में जीरा चमश धनिया पाऊडर एक छोला मसाला लिया हुआ है और मैंने तेश पत्ते उबालने में भी डाले हैं और फ्राई में भी डालूंगी काली मिर्च और यह आप देखेंगे तो यह रतन जोथ है जो कि इससे हम छोले में आगर डालते हैं तो इसका कलर आजाता जो एक दम रेट दीखना यह इसमें अगर तरी नहीं आएगी अगर इसका कलर अच्छा नहीं होगा तो एक चुटकी मैंने हिंग ली विए और एक चमश मैंने नमक लिए एक चमश मैंने उसमें भी डाल दिये हुगालने में भी और एक चमश हम यहां पर भी यूज करेंगे एकदम कम डाल से, अधी चमश में छूखा नारीयल ही तो डखना के दायओ से, Front of the Cane सीटी आहेगे दीम्याश के में रग दिया है transfers तो फ्रेंड्स हमारे छोले मैंने 5 सीटी कर लिये दीमी आज में अब हम इसको चेप कर लेते हैं कि इस ट्राइप चेप से बॉइल हुए है देख़ीए छोले हमारे जो है अच्छे से हो चुके हैं अब हम इसको प्राइप करते हैं तो गेस कौन कर देते सक हैं तो गेस कौन कर लेते हैं कि यहां हम आर मारा गरम हो रहा है इसको ठीक कर लेते हैं कि ये कि लाक्या थे रानष पत्य सकाया है है जुछाद सब्सक्राष को भातर दरुछा दो मैं तो हिंगे कि अध्यर्ण अलस दगस क्ली घरते तरने Murphy तेज पपे हमें डाल दिये हैं अब हम इसमें यह जो हमारी आली मिर्च है इसको हम डालेंगे अब जो यह हमारे यह ने बोला आपको कलर छोड़ेगा देख सकते हैं इस टाइप से कलर छोड़ रहा है अब हम इसमें जीरा और जो खड़ा हमारा दिये हैं इसको हमें डाल दिये हैं अब हम इसमें लेशुन डालेंगे लेशुन और द्राइप कमारा दो पिता हो है अब हम देख सकते हैं मैंने रतन जोड़ का येश किया है इसे कलर काफी अच्छा हो दो रहा है अब हमें दिये अच्छा प्याज को पकार लेके लिए इसी तरह से अच्छा प्याज है आज हमारे इसे पकाते रहना है ये दिये अच्छा ब्राउन हो जाएगे अच्छा का लए आज हमारे अच्छा हो गया है इसको एड़ करेंगे अब देख रहे तील और मुफली के दाने और में खस्पस के दाने दाने कर दिये हैं अब मैं आज को फूल कर दूंगी और तामाटर का जो हमारा पेस्ट में इसको डाल दूंगी कि अब तो में डाल दिया है आपके उमारा सॉस है इसको भी मैं तुनियों डाल देती है कि अब हमें चौर पांच में चौर पकाएंगे तो जो इसका बीष पानी होता है जो हमारा का माटर का पेस्ट ये उले जाएगा तक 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 से शूखेगा तक से पताना है जो देख्टेल सोलेगा तब हम उसमें बाकी चीज़ करेंगे चौर ने नुच पाशन कलर देके बाधि मसाले बचेने में अब यदाल लेती है तक कि चौत की पांच में ऐसे नुटे के जो नुटतिति अब हमदी पावडर का देना है और दुनियों पावडर को भी एड़ करना है कि में झाल नारियल नाय को तंड शुकन और देख सक एक हैं,शकर दॉन के शुछ यूह जान के डाल कहा है काफी अच्छा दिख रहा है तो हमारे जो मसाले हैं काफी अच्छे हो चुके हैं आप देख रहे हैं अब हम उच्छा जो हमारे खोले हैं इसको डाल देते हैं यह जो हमने आलू डाले हैं इसके हम गोदो ऐसे ही संचे से कर देते हैं अब हम अच्छे से इसको जिला देते हैं तोड़ी देर तक इसे पक में देते हैं अभी से हम पानी इसमें एड़ में करेंगे पानी को हमें अभी यह अगर पानी डालना है तो गराम कर से नहीं पानी गरम पार लिया कर लिए यह जो नहीं अब पानी को डाल देतें गरम पानी अजर्व ृह पानी जितने आप धे लेर बादकें अगे अगाने नेटें लाएंगे पानी हम इसमें एड़ कर रहे हैं एकदम जादा भी नहीं करना है पानी और एकदम कम भी नहीं रखना है देते हैं मैं इसको पूरा बहर देता है है अगिए गरम पानी इसमें डाला है अच्छा से यह जो मारे चूले रिक खोलने लगवे हैं अब हम इसमें तनिया पती डाल देट हैं ताक सीच ने टेस्ट्स आजए जिळा ये बाकिशे चूले मसाला है वह मैंने अभी नहीं दाल आ है तो इसको भी डाल देंते हैं थोले मसाला है जो मैं उसे उपर से दाल रही हूँ जो भी डाले आप तक ये उसकी खुश्बू भी बनी रहे और इसका टेश्ट भी अच्छा आता है अगर पहले से डालेंगे तो इसना अच्छा टेश्ट नहीं आएगा तो ये हमारे पक चुके हैं अच्छे से आप देख सकते हैं ग्रेवी ताफी अच्छी भी साहिए अब हम इसने पांस मिनट तक और पकने देते हमाने ठटके रग देते का है तो ये जो हमारे छुले हैं इसे दस मिनंट मैंने अच्छे से पका लिया है काफी अच्छे दिख रहे हैं आप देख सते हैं बहुत अच्छे पक चुके हैं सारी चीजे समों अभी должен कर दी है अब हम इसको ठंडा होने देते हैं, इंतजार करते हैं, बहुत अच्छी दीख रहे हैं, आप देख सकते हैं, कलर भी आप देख सकते हैं, पानी मैंने इसमें इतना एड किया है, आप अपने इसाफ से कर सकते हैं, पानी फिर एकडम जादा डालते हैं, तो अच्छा टेस्ट नहीं आता और अच्छे दिखते भी नहीं है तो मैंने इतना ही एड़ किया है उसाफ से पानी को एड़ कर सकते हैं और मैं गेजबुको बन कर रही हूं तो इसे हंडा होने का इंतेजार करते हैं तो फ्रेंट्स हमारे छोले बन के रेडी हो चुके हैं बहुत ही अच्छे दिखरे आप देख सकते हैं और मैंने आपको बताया कि हलवाई वाले छोले मैंने आपको बताया हैं और ये खाने में वी वैसे ही छोले लगेंगे जैसे आप हलवाई का सोचते हैं और खाते हैं तो पूड़ी पराठे चावर किसी चीज के सांथ खा सकते हैं और आपको हमारे छोले रेसिपी आपको कैसी लगी आप इसे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने लाइक और शेर नहीं किया है तो जरूर कर लें और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब भी नह कि रहे तो मिलते हैं प्रैंट्स लेक नहीं रेसिपी से तब हैपी कुपी